NON ALIGNED MOVEMENT के बारे में डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। शॉर्टकट में नाम बोलते हैं इसे। इसके बारे में प्री और mains दोनों के लिए पढ़ेंगे हम। NON ALIGNED MOVEMENT है क्या, इसकी ज़रूरत क्या है जी, और इसने कब काम किया, और आज की डेट में क्या रिलेवेंस है इसकी, क्या आज भी ज़रूरत है इसकी नाम की, या फिर क्वेश्चन में पूछ ले कि क्रिटिकली एग्जामिन करो नाम को, मतलब इसकी बुराइयाँ भी करो थोड़ी बहुत, तो ये भी देखेंगे हम, क्रिटिकल एनालिसिस भी करेंगे नाम की कहाँ कहाँ पे फेल हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं जी नाम से। देखो जी, नाम का जो आइडिया है, NON ALIGNED MOVEMENT का जो आइडिया है, इसका आइडिया आया 1945 में और 1991 के बीच में इसका आइडिया रहा जी। मेन इसके जो मतलब फ्लोरिश किया इसका आइडिया पीक पे रहा है 1991 में, कोल्ड वार जब चला था, ये इसके दौरान ही बना था। कोल्ड वार आपको पता है सबको, जब 1945 में सेकंड वर्ल्ड वार जब ख़त्म हुआ था, सेकंड वर्ल्ड वार विश्व युद्ध हुआ था दूसरा, उस ख़त्म 1945 में, तो पूरा जो ग्लोब है यानी कि पूरा वर्ल्ड दो ग्रुप में बढ़ गया था। कौन सा? एक है जी यूएसए अमेरिका और एक है जी सोवियत यूनियन, ये यूएसएसआर। रसिया का पहला नाम था जी यूएसएसआर 1991 से पहले, जब कोल्ड वार ख़त्म होता जी 1991 में और शुरू होता जी लगभग 1945 में। इससे पहले ही शुरू हो चुका था, लेकिन लगभग ऐसा ही मानते हैं कोल्ड वार 1945 से एकदम से स्टार्ट हो गया। तो ये यूएसए प्रमोट कर रहा था जी कैपिटलिज्म को। ये देखो, युद्ध तलवारों से या गोलियों से नहीं लड़ा गया था, ये शीत युद्ध बोलते हैं हिंदी में। ये था जी आइडियोलॉजी का युद्ध, यानी कि विचारधारा का। यूएसए अपनी विचारधारा आइडियोलॉजी को प्रमोट कर रहा था, उसकी क्या आइडियोलॉजी थी? कैपिटलिज्म। और यूएसएसआर अपनी आइडियोलॉजी को, यानी कि रसिया अपनी आइडियोलॉजी को, विचारधारा को प्रमोट कर रहा था, सोशलिज्म। कैपिटलिज्म को पूंजीवादी पूंजीवादी बोलते हैं हिंदी में, पूंजीवाद, और सोशलिज्म को बोलते हैं जी साम्यवाद। तो ये कैपिटलिज्म को प्रमोट कर रहा था, इसका मतलब ये जितनी भी सारी प्रॉपर्टी वगैरह, कंपनी वगैरह होती है ना, ज़मीन वगैरह, वो सारी प्राइवेट हाथों में रहेगी। कैपिटलिज्म का मतलब ये है। सोशलिज्म का मतलब ये है कि सारी जो ज़मीन, फैक्ट्रियाँ, जो इतना भी मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है वो गवर्नमेंट के हाथों में रहेगा, सरकारी हाथों में। मतलब रसिया में जो घर है ना, घर भी सरकार के हैं, बस वो बस किराया देते हैं जी सरकार को लोग। जैसे आप हो जी, आप इंडिया में रहते हो, आपका जो हमने मॉडल अपनाया है इंडिया ने, वो दोनों में से कोई सा नहीं अपनाया। कुछ कंट्री न्यूट्रल रही, जैसे इंडिया, इंडिया भी न्यूट्रल रहा जी, कोई कोई किसी भी ग्रुप को, किसी भी ब्लॉक को ज्वाइन नहीं किया, किसी भी ब्लॉक को ज्वाइन नहीं किया जी। तो इनको ब्लॉक भी बोला था, जाता था, बी एल ओ सी, दो ब्लॉक में बट गया, तो किसी भी ब्लॉक को नहीं किया जी। और इंडिया ने अपनाया रास्ता मिक्स्ड इकोनॉमी का। मिक्स्ड इकोनॉमी में आते हैं जी दोनों, कैपिटलिज्म भी और सोशलिज्म भी। मतलब हमारी कंट्री में कुछ प्रॉपर्टी गवर्नमेंट की भी है जी और कुछ हमारी प्राइवेट भी है। जैसे आपका घर है जी, आपका प्राइवेट है, आपने ख़रीदा, कोई क्या जी, आप कभी भी बेच सकते हो, कोई सरकारी घर नहीं है जी। तो कुछ सरकारियाँ, सरकारी ज़मीन भी है जी, सरकार की फैक्ट्री भी है, सरकारी भी है, तो दोनों मॉडल मिक्स है।
तो यही सारी कंट्री कुछ न्यूट्रल रहेंगी और वो न्यूट्रल कंट्री ने ही उनका आइडिया आया हम एक अलग से ग्रुप बनाएंगे और उस ग्रुप का नाम है मूवमेंट। एक तरह से ये कोई आंदोलन ऐसे नहीं चला था जैसे आज़ादी के लिए आंदोलन चले थे, ये था जी ये ग्रुप, ग्रुप का नाम है, समूह का नाम NON ALIGNED MOVEMENT. तो ये एक तरह से आंदोलन ही था इन दोनों आइडियोलॉजी के खिलाफ। तो इन दोनों ग्रुप में हम शामिल नहीं रहेंगे। लेकिन हाँ जी, ये ऐसा नहीं था इनसे कोई लड़ाई करेंगे ना, इन दोनों दो ग्रुप से अलग रहेंगे, किसी को ज्वाइन नहीं करेंगे। तो इसकी फाउंडेशन नाम की कहाँ से होती है? देखो जी 1955 में एक बेंडुंग में, बेंडुंग नाम की एक जगह है जी, ये कॉन्फ्रेंस होती है, मीटिंग होती है कई कंट्रियों की। लेकिन यहाँ पे क्या है जी, कंट्रीज़ में कुछ सहमति नहीं बन पाती। और फिर इसके सिक्स ईयर बाद 1961 में एक बेलग्रेड जगह है जी, वहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस होती है, मीटिंग, तब ये NON ALIGNED MOVEMENT बन के आता है और इसका फर्स्ट समिट भी तभी हो जाता है जी, सितंबर 1961 में। तो ये बन के तैयार हो गया जी। अब इसमें मेन लीडर कौन कौन थे जी? देखो जी, मेन लीडर थे, सबसे अहम रोल था हमारे नेहरू जी का, जवाहरलाल नेहरू इंडिया के प्राइम मिनिस्टर। और थे जी युगोस्लाविया एक कंट्री है, उसके प्रेसिडेंट थे जी जोसेफ ब्रोज टीटो। और एक इजिप्ट के लीडर थे जी नेता गमल अब्देल नासिर, ये अफ्रीका में है जी इजिप्ट। और ये कवामे नुक्रमा, ये घाना के प्रेसिडेंट थे जी। और इंडोनेशिया के थे जी सुकर्णो। ये पांच लीडर थे जी, एक दो तीन चार पाँच, ये पांच लीडर का मेन रोल था, मेन लीड रोल था इसमें नाम को बनाने में। तो ये पांच लीडर के नाम भी आप याद रख सकते हो। अब इसका पर्पज क्या था जी, उद्देश्य क्या था? उद्देश्य था जी इसका कि जो हवाना डिक्लेरेशन होती 1979 में, इस ऑर्गेनाइजेशन ने अपना पर्पज बना लिया कि हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे जी। ये क्या था? ये था इस हवाना डिक्लेरेशन में, हवाना घोषणा में था जी कि जो नेशनल इंडिपेंडेंस है उसको हम इंश्योर करेंगे कि सभी देश को आज़ाद किया जाए। जैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जी बहुत सारी कंट्रीज़ को गुलाम बना के रखा था, स्लेव अपना कॉलोनी बना के रखा था, उपनिवेश। तो इन कॉलोनी को आज़ाद कराएंगे, आज़ादी दिलाएंगे, ये इनका लक्ष्य था। सॉवरेंटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, सॉवरेंटी मतलब संप्रभुता, टेरिटोरियल यानी कि इंटीग्रिटी अखंडता, सिक्योरिटी सुरक्षा। जो लोन नॉन अलाइंड कंट्रीज हैं, मतलब जो भी कंट्री इस ग्रुप में आते हैं इसमें, उनमें सब में हम उनकी रक्षा करेंगे सॉवरेंटी की, उनकी इंडिपेंडेंस की, और स्ट्रगल करेंगे अगेंस्ट the imperialism, मतलब हम संघर्ष करेंगे जो साम्राज्यवाद था इंपेरियलिज्म, जो ब्रिटिश ने अपनी कॉलोनी बना रखी थी देश, उसके अगेंस्ट हम काम करेंगे। जो कॉलोनियलिज्म है जी, इसने क्या जी देशों को गुलाम बना के रखा था, तो इसके अगेंस्ट काम करेंगे। और जो नियो कॉलोनियलिज्म है, नियो कॉलोनियलिज्म का मतलब है जी, पहले तो देखो जी मिलिट्री के बेस पे, यानी कि सोल्जर लाते थे जी सैनिक, उसके बेस पे हराते थे, लड़ाई होती थी, कॉलोनियलिज्म उसको बोलते थे। और ये न्यू कॉलोनियलिज्म अलग है जी एक, ये भी लोगों को मतलब कंट्रीज़ को गुलाम बनाता है। कैसे? फैक्ट्री सेटअप करके, ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्री सेटअप करेगा और वहाँ पे ज़मीन खरीदेगा, जैसे अभी चाइना करता है जी, दान में दे देता है जी डोनेशन कंट्रीज़ को, वो चुका नहीं पाती, फिर वहाँ से ज़मीन ले लेता है जी लीज पे। तो ये न्यू कॉलोनियलिज्म है, इसको भी रोकेंगे।
इसमें। और all form of foreign subjugation, जो भी विदेशी क्या है जी गुलाम बनाते हैं लोगों को, सब्जुगेट करते हैं। और रेसिज्म को, रेसिज्म का मतलब जी रेस के आधार पे discrimination, discrimination on the base race, discrimination on the basis of race, मतलब भेदभाव करना नस्ल के आधार पे, जैसे कोई अफ्रीकन है, अमेरिकन है, इंडियन है, इसके, इसके आधार पे जो भेदभाव होता है जी वर्ल्ड वाइड, उसको ख़त्म करना। तो ये इसके पर्पस थे जी, उद्देश्य थे। इसके मेंबर और ऑब्जर्वर मेंबर हैं जी कुछ। मेंबर का मतलब फुल मेंबर, फुल सदस्य। ऑब्जर्वर का मतलब ये वोटिंग वगैरह नहीं कर सकते नाम में, सिर्फ सुन सकते हैं जब भी इसकी मीटिंग होती है। तो इसके मेंबर देखो जी, अगर स्टेटमेंट में आ जाए कि इसके मेंबर ओनली एशिया थे, एशिया से थे या अफ्रीका से थे, बिल्कुल गलत हो जाएगा। लगभग सारे कॉन्टिनेंट से थे जी, ऑस्ट्रेलिया को छोड़ के। के 53 मेंबर, इसके 120 मेंबर थे जी अप्रैल 2018 में अगर लगाएं इसका डेटा। 53 मेंबर इसके अफ्रीका से हैं जी, अफ्रीका कॉन्टिनेंट से, 39 है जी एशिया से, 26 मेंबर हैं लैटिन अमेरिका और कैरिबियन से। ये है जी लैटिन अमेरिका और कैरिबियन, ये देखो जी वर्ल्ड मैप, ये वाला रीजन लैटिन अमेरिका बोलते हैं जी, ये वाला बीच वाला। और यहाँ पे कैरिबियन सी है जी, ये कैरिबियन सी, कैरिबियन सी के अराउंड जो कंट्री है जी, ये क्यूबा वगैरह, ये कैरिबियन कंट्री है जी। तो यहाँ से भी इसके मेंबर हैं जी। और इसके दो यूरोपियन मेंबर हैं जी, तो यूरोप से भी जी, यूरोप कॉन्टिनेंट से भी दो मेंबर हैं इसके। और 17 कंट्रीज और 10 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो ऑब्जर्वर हैं, मतलब ऑब्जर्वर की तरह इसके मीटिंग में पार्टिसिपेट करती हैं जी, वोटिंग में नहीं करती। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे जी? देखो इसका मुख्यालय कहीं पे भी नहीं है जी, ये एक फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन की तरह काम नहीं करती। इसका कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट यानी कि परमानेंट हेडक्वार्टर मुख्यालय नहीं है। तो ये रोटेशनल बेसिस पे काम करती है जी। इसका एडमिनिस्ट्रेशन नॉन हायरार्किकल है और रोटेशनल बेस पे करती है। कैसे? मतलब जैसे अब इसका कोई प्रेसिडेंट है जी, फिर नेक्स्ट प्रेसिडेंट होगा, नेक्स्ट प्रेसिडेंट होगा, ऐसे रोटेशन होता रहता है। और इसमें जो भी डिसीजन फैसले होते हैं यूनानिमस होते हैं जी, मतलब एक तरह से कंसेंसस बेस पे, बट नॉट यूनानिमिटी, मतलब कंसेंसस सबकी सहमति होती है जी। रिक्वायर करते हैं जी, कोई सब्सटेंशियल एग्रीमेंट लेना हो, समझौता करना हो तो सबकी सहमति से इसमें डिसीजन होता है, लेकिन बट नॉट यूनिनिमिटी, मतलब सब सर्वसम्मति से नहीं, बल्कि जहाँ पे जैसे मान लो जी एक तरह से सब सहमत हैं तो अपनी सहमति दे देंगे, कंसेंट दे देंगे, तब डिसीजन लिया जाता है। इसका लास्ट समिट कब हुआ था जी, मीटिंग कब हुई थी लास्ट इसकी? 2020 में हुई थी जी। इसको कन्वीन किया था इस मीटिंग को किसने? अजरबैजान एक कंट्री है जी। अजरबैजान आपको पता होगा जी कहाँ पे है, ये वर्ल्ड का मैप देखो जी, और ये आ जाओ यहाँ एशिया का मैप, ये देखो जी अजरबैजान यहाँ पे है टर्की के पास में जी। ये वाली कंट्री दिख रही है ना आपको, ये ये ऑरेंज वाली, सॉरी ऑरेंज नहीं पिंक कलर है ना, ये तो पिंक कलर वाली देख रही है, ये अजरबैजान कंट्री यहाँ पे है जी, जो कैस्पियन सी है जी, कैस्पियन सी के साथ ये बॉर्डर लगाती है यहाँ पे। तो इसने इसकी, इसका मेंबर है जी, इसका प्रेसिडेंट अभी इसी के अजरबैजान के प्रेसिडेंट है वो, अभी इसके भी प्रेसिडेंट है किसके, अध्यक्ष नाम के, इसके प्रेसिडेंट है जी इल्हाम अलीयेव, ये प्रेजेंट चेयरमैन है जी इसके नाम के, 2022 तक चेयरमैन रहेंगे जी ये।
तो इसी के चेयरमैन भी हैं जी ये। अब इसके प्रिंसिपल क्या है जी, नाम के सिद्धांत क्या है? देखो जी इसके प्रिंसिपल किस पे बेस हैं। जवाहरलाल नेहरू थे जी हमारे प्राइम मिनिस्टर पहले, उन्होंने सिद्धांत दिए थे कुछ प्रिंसिपल, Panchsheel प्रिंसिपल, Panchsheel के सिद्धांत, मतलब पांच ऐसे इसमें सिद्धांत हैं जी जिस पे बेस्ड है नाम के प्रिंसिपल भी, नाम के सिद्धांत भी। और ये Panchsheel प्रिंसिपल हुए थे जी साइन 1954 में तिब्बत के साथ, इंडिया और तिब्बत, तिब्बत है जी चाइना का पार्टी, तो इंडिया और चाइना के बीच में एक एग्रीमेंट समझौता हुआ था जी, और वो समझौता में ये पांच सिद्धांत अडॉप्ट किए जी Panchsheel प्रिंसिपल, ये Panchsheel प्रिंसिपल 1954 में, तो उसी पे बेस्ड है। पहले देखेंगे ये Panchsheel प्रिंसिपल क्या है और उसके बाद देखेंगे नाम के जो सिद्धांत है प्रिंसिपल वो क्या है जो इस पे बेस है। ये पांच Panchsheel के प्रिंसिपल याद कर लो जी, as it is word to word, कहीं भी लिखने के काम आ सकते हैं जी। पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, मतलब हम आपस में जी शांति बनाए रखेंगे, एक दूसरे कंट्री के साथ नहीं लड़ेंगे, इस पे बेस्ड थे। Peaceful coexistence, mutual respect for each others territorial integrity and sovereignty, हर एक कंट्री की हम आपस में जी अखंडता और संप्रभुता का सम्मान करेंगे आपस में। नेक्स्ट है जी म्यूचुअल नॉन इंटरफेरेंस, हम एक दूसरे के कंट्री के जो इंटरनल मैटर है उसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे जी, उसका जाति मामला है जी उसका, उसमें हम भेद मतलब उसमें दखल अंदाजी नहीं करेंगे, इंटरफेयर नहीं करेंगे, इंटरवीन नहीं करेंगे। म्यूचुअल नॉन अग्रेशन, हम आपस में जी नॉन अग्रेशन रखेंगे, एक दूसरी कंट्री के साथ फाइट नहीं करेंगे, युद्ध नहीं करेंगे। नेक्स्ट है जी इक्वलिटी एंड म्यूचुअल बेनिफिट, हम एक दूसरे का समानता और म्यूचुअल बेनिफिट है उसका ध्यान देंगे जी। तो ये पांच प्रिंसिपल थे जी, इसी पे बेस्ड है जी नाम के प्रिंसिपल। जैसे ये जी respect the principle enshrined in the charter of United Nation and international law, जो यूनाइटेड नेशन में जी जो भी सिद्धांत है उनका हम रेस्पेक्ट करेंगे, इसमें नाम में ये कहा गया। नेक्स्ट है जी सॉवरेंटी और मतलब संप्रभुता और सॉवरेन इक्वलिटी, समानता और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, मतलब हर सदस्य देश की अखंडता, संप्रभुता, सॉवरेंटी, इंटीग्रिटी का सम्मान करेंगे। नेक्स्ट है जी सेटलमेंट करेंगे, कोई भी इंटरनेशनल कन्फ्लिक्ट हो गया, मतलब यूनाइटेड नेशन चार्टर के अकॉर्डिंग अंतर्राष्ट्रीय कोई भी विवाद झगड़ा हो गया उसे पीसफुली सेटलमेंट करेंगे, शांति के साथ बैठ के जी सुलझाएंगे, उसका निपटारा करेंगे। नेक्स्ट था इसका प्रिंसिपल नाम का, जो पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल डाइवर्सिटी है हर एक कंट्रीज और लोगों की, उसका रिस्पेक्ट करेंगे जी, एक दूसरे के बीच के में जी जितने भी संस्कृति हैं, कल्चर है, सबका सम्मान करेंगे। नेक्स्ट है जी जो इंटरेस्ट है जी, शेयर्ड इंटरेस्ट, उसका प्रमोशन करेंगे और डिफेंस का प्रमोशन करेंगे। जस्टिस और कोऑपरेशन करेंगे एक दूसरे कंट्री के साथ। और जो भी मान लो जी डिफरेंसेज हैं कंट्री के बीच में जी, मतभेद हैं आपस में, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक या सोशल सिस्टम में, उसको जी हम म्यूचुअली रेस्पेक्ट करेंगे और सुलझाएंगे और सभी के राइट का इक्वलिटी प्रोवाइड करेंगे जी, सभी अधिकारों के लिए समान अधिकार प्रोवाइड करेंगे सभी कंट्रीज के लिए। इसमें क्या जी जो रेस्पेक्ट करेंगे इनहेरेंट राइट ऑफ इंडिविजुअल, इंडिविजुअल के भी जी उसका राइट के रेस्पेक्ट करेंगे, सम्मान करेंगे। Self defence, collective self defence का जो इनहेरेंट राइट है उसका भी रिस्पेक्ट करेंगे, जो यूनाइटेड नेशन के अकॉर्डिंग ये चार्टर में लिखा भी हुआ है जी, तो इसका रिस्पेक्ट करेंगे। इन कंट्रीज़ ने ये इसमें प्रिंसिपल बनाया। नेक्स्ट है नॉन इंटरफेरेंस, ये वो ये इसी पे बेस्ड है जी, सारे जो Panchsheel के प्रिंसिपल हैं, पांच सिद्धांत उसी पे बेस्ड हैं, इसके भी प्रिंसिपल नाम के, कि जो भी इंटरनल अफेयर है किसी भी स्टेट का, किसी भी कंट्री का जी, आपस का कुछ भी चल रहा है जी झगड़ा, कुछ भी मान लो सिविल वार कुछ भी चल रहा है, उसमें नॉन इंटरफेरेंस रखेंगे, मतलब उसमें दखल अंदाजी नहीं करेगा कोई दूसरा इस कंट्री का मेंबर। नो स्टेट और group of state has the right to intervene either directly और इनडायरेक्टली, ना ही डायरेक्टली और ना ही इनडायरेक्टली, प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से उनके इंटरनल अफेयर में हम इंटरफीन नहीं करेंगे, इंटरवीन नहीं करेंगे, इंटरफेयर नहीं करेंगे। क्यों जो मल्टीलेटरलिज्म है और मल्टीलेटरल ऑर्गेनाइजेशन है इसका जी प्रमोट करेंगे और डिफेंस करेंगे। मतलब क्या है जी, कंट्री आपस में दो या दो से अधिक कंट्री, मतलब दो से अधिक, दो कंट्री से अधिक कंट्री की ऑर्गेनाइजेशन हो, मल्टीलेटरल एग्रीमेंट हो, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को प्रमोट करेंगे, ताकि क्या है जी जो भी प्रॉब्लम है जो ह्यूमन काइंड को अफेक्ट करती हैं, ऐसी समस्याओं को सुलझाया जा सके, रिजॉल्व किया जा सके, सुलझाया जा सके, एक दूसरी कंट्री के बीच में कोऑपरेशन लाई जा सके, सहयोग बनाया जा सके। तो ये सब प्रमोट करना था जी इसमें। ये तो प्रिंसिपल हो गए जी सिद्धांत। अब इसके ऑब्जेक्टिव क्या थे जी, मतलब इसके लक्ष्य, टारगेट, इसके टारगेट थे जी क्रिएट एन इंडिपेंडेंट पाथ। जितने भी कंट्रीज क्या हैं जी, जो मेजर पावर के, जो भी मेजर पावर हैं, जैसे यूएस हो गया जी, या ब्रिटेन हो गया, जर्मनी हो गया, इनके प्यादे बने हुए हैं, तो इन कंट्रीज को जी इंडिपेंडेंट पाथ क्रिएट करेंगे पूरे वर्ल्ड पॉलिटिक्स में, इसका पर्पस था। और जो भी इंपेरियलिज्म है, साम्राज्यवाद और न्यू कॉलोनियलिज्म, इसके अगेंस्ट स्ट्रगल करेंगे ताकि जो भी कंट्री है उनको इंडिपेंडेंट आज़ादी दिलाई जा सके। तो ये था जी इसमें जो बिग पावर है जी, ऑल बिग पावर, उनसे अलग रहेंगे और आज़ादी दिलाएंगे ऐसे देशों को जो गुलाम है। इसका टारगेट था नाम का। एट प्रेजेंट इसने एक गोल और एडिशन कर दिया है जी कि जो भी इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर है उसको रीस्ट्रक्चर करेंगे। इकोनॉमिक ऑर्डर का मतलब अभी आपको पता होगा जी, यूएसए कुछ कंट्री हैं जी, यूएसए, फ्रांस, जर्मनी, ये कुछ कंट्री हैं, इनकी इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ज़्यादा अच्छी है और एक्सपोर्ट इनका ज़्यादा है, प्रोडक्शन भी ज़्यादा है। तो ये इकोनॉमिक ऑर्डर है, जो इकोनॉमिक ऑर्डर है, आर्थिक अवस्था, जो आर्थिक स्थिति है, कुछ इकोनॉमिक जो कंडीशन है जी कुछ कंट्रीज़ की अच्छी है और बहुत सारी कंट्री पुअर है जी। तो ये जो ऑर्डर है इसको जी रीस्ट्रक्चर करेंगे कि सारी कंट्री इक्वल हों, ऐसा इसका टारगेट था जी, अभी भी है मतलब। अब नाम ने कोल्ड वार इरा में कैसे काम किया जी, जब कोल्ड वार इरा चला था जी, कब कोल्ड वार चला था हमने पढ़ा था 1945 में, सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद चला था, और ये 1991 में जी ख़त्म हुआ था जब यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हो गया था, मतलब ये यूएसएसआर का विभाजन हो गया था। ये कंट्री थी जी यूएसएसआर, ये है जी रसिया, इस पे देखो आप वर्ल्ड मैप पे, वर्ल्ड मैप पे देखो यहाँ पे रसिया, ये वॉयलेट कलर का, ये रसिया इतना था जी यहाँ पे पहले। इसमें से जी बहुत सारी कंट्री अलग हो गई, ये सारी ये सारी कंट्री अलग हो गई, तो इसका डिसइंटीग्रेशन कहा जाता है। रसिया में से कई सारी कंट्री बट गई, अलग अलग कंट्री बट गई। तो उसके बाद कोल्ड वार भी ख़त्म हो गया जी, क्योंकि यूएसएसआर वीक हो गया, और फिर एक वर्ल्ड पावर सुपर पावर उभर के आया यूएस कोल्ड वार के बाद अमेरिका। तो इस कोल्ड वार में जो 1945 से लेकर 1991 तक जो इसने काम किया नाम ने, वो क्या काम किया जी? नाम ने काम किया जी अगेंस्ट अपार्थाइड। अपार्थाइड का मतलब है जी रंग भेद की नीति, हिंदी में बोलते हैं, मतलब कलर के बेस पे डिस्क्रिमिनेशन करना। गोरे और काले के भेद पे भेदभाव किया जाता था जी साउथ अफ्रीका में। साउथ अफ्रीका में ब्रिटेन गवर्नमेंट थी जी, वो गोरे काले के बेस पे भेदभाव करती थी। और भी कंट्रीज़ में किया जाता था, जैसे अमेरिका में अभी भी होता है, आपने देखे होंगे जी, पिछले साल ही न्यूज़ में था, एक काले लोग को मार दिया था, अमेरिका के सोल्जर था जी, गोरा था वो। तो ये जो अपार्थाइड की नीति है इसके अगेंस्ट काम करना नाम का ये लक्ष्य है, मतलब एक तरह से नाम का ये काम था जी कोल्ड वार में, जो अभी भी है इसका लक्ष्य। डिसआर्मामेंट, डिसआर्मामेंट का मतलब है जी जो हथियार वगैरह न्यूक्लियर वेपन्स बनाने की रेस लगी हुई है एक दूसरे देश में, इसको कम करना, के सारे जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं इनको डिस्ट्रॉय करें, क्योंकि ये क्राइम है अगेंस्ट द ह्यूमैनिटी, मानवता के अगेंस्ट अपराध है जी। ज़्यादा से ज़्यादा न्यूक्लियर नाभिक बम रहेंगे और एटम बम रहेंगे कंट्रीज़ के पास, हाइड्रोजन बम, तो ये एक, एक ही बार में सारी रेस को ख़त्म कर सकते हैं जी, सारी कंट्रीज़ को एक ही बार में तहस नहस डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो ऐसे हथियारों को नष्ट करना इसका काम था जी कोल्ड वार में। नेक्स्ट था जी यूएनएससी रिफॉर्म। यूएनएससी रिफॉर्म का मतलब ये जी, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में आपको पता है जी फाइव परमानेंट नेशन है, और जब से ये बना है जी पांच ही परमानेंट इसके कंट्री हैं जी, इसमें पांच परमानेंट सीट हैं और दस नॉन परमानेंट। तो पांच परमानेंट जो सीट हैं जी उसमें किस किस के पास है, कौन कौन से राष्ट्र हैं जी पांच परमानेंट यूनाइटेड नेशन में, जो 1945 में बनी थी जी, तब से इसके पांच ही परमानेंट नेशन है जी। इसमें यूएस है जी, रसिया है, और कौन सा है जी चाइना है, और कौन सा है जी फ्रांस है, और एक यूके है ब्रिटेन। ये पांच नेशन ही है जी। तो ये चाहता था नाम, अभी भी चाहता है, इंडिया भी चाहता है कि यूएनएससी में रिफॉर्म हो जी, और सारे जो कॉन्टिनेंट है सबसे बराबर बराबर जी इसमें रिप्रेजेंटेशन हो, अफ्रीका से, लैटिन अमेरिका से, ईस्टर्न वेस्टर्न यूरोप से, एशिया से, सबका रिप्रेजेंटेशन हो जी, ऑस्ट्रेलिया से, सब कंट्री कॉन्टिनेंट है सबसे रिप्रेजेंटेशन हो। तो इसमें रिफॉर्म चाहता है, तो ये काम किया जी, और अभी भी ये करता है जी। अब ये फेल्ड हो गया जी कैसे, अगर आप क्रिटिकली एनालाइज करोगे, इसकी आलोचना करोगे नाम की क्वेश्चन में, mains के क्वेश्चन में, तो कैसे लिखोगे, इस कहोगे fail to resolve regional tension. जो भी रीजनल टेंशन होती है जी उनको रिजॉल्व करने में, हल करने में, उनका सॉल्यूशन ढूंढने में फेल हो गया नाम। कैसे, देखो जी रीजनली इंडिया चाइना का युद्ध चलता रहता है जी, कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, इंडिया चाइना का चलता रहता है। तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट चलते रहते हैं जी रीजनली, तो इनको सॉल्व करने में, रिजॉल्व करने में ये फेल हो गया नाम। तो ये आप क्रिटिकली एनालाइज कर सकते हो जी। अब नेक्स्ट जी क्या है, नेक्स्ट है अपना एक ये भी था जी कि इसकी वजह से जब फेल हो गया तो इसने लेड किया कि न्यूक्लियराइजेशन ऑफ द रीजन, कि यहाँ पे जो न्यूक्लियर वीपन्स बनाने लगा जी, पाकिस्तान ने भी बनाए, उसके बाद चाइना ने भी बनाए जी, फिर इंडिया ने भी बनाए, तो इनको रोकने में नाकामयाब रहा जी, ये फेल्ड हो गया ये नाम। तो इसमें आप ये क्रिटिसिज्म में लिख सकते हो जी। नेक्स्ट है जी, आज के टाइम में क्या रिलेवेंस है, रिलेवेंस का मतलब जी कोई इंपॉर्टेंस है, उपयुक्त है जी आज के टाइम में नाम की ज़रूरत है, उसका जवाब है जी यस। कैसे? वर्ल्ड पीस के लिए, देखो आज भी विश्व में शांति चाहिए और शांति बनाने के लिए जो भी कंट्री के आपस में कंट्री अटैक करती हैं जी, इनको प्रोहिबिट करने के लिए नाम एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, क्योंकि इसके लगभग 120 मेंबर हैं। और ये डिसआर्मामेंट को प्रमोट करने के लिए, हथियारों को डिस्ट्रॉय करने के लिए अभी भी न्यूक्लियर वीपन्स है जी कंट्रीज़ के पास, उसको, और सॉवरेन वर्ल्ड ऑर्डर के लिए ये अभी भी ज़रूरत है जी इसकी। नेक्स्ट इसके लिए नेक्स्ट प्रिंसिपल है जी जिसके लिए ज़रूरी है टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और सॉवरेंटी। किसी भी देश की अखंडता और संप्रभुता को बनाए करने के लिए अभी भी ये इंडिपेंडेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए अभी भी इंपॉर्टेंट है जी, नाम की रिलेवेंस है, इंपॉर्टेंस है। नेक्स्ट है जी third, third world nation. Third world nation को बोलते हैं जी पुअर कंट्रीज होती हैं जो गरीब कंट्री, जैसे अफ्रीकन कंट्री है जी, तो इनके सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए भी नाम की ज़रूरत है। कैसे? देखो जी उस टाइम में कोल्ड वार अगर एक था जी, और यूएसएसआर और यूएस, यूएसएसआर और यूएस, अमेरिका की कैपिटलिज्म और यूएसएसआर की सोशलिज्म कैपिटल, ये जो आइडियोलॉजी थी जी दोनों, अगर उस टाइम में ये एक तरह से, एक तरह से ये रुकावट था जी वर्ल्ड डेवलपमेंट में, या आप बोल सकते हो एक तरह से चैलेंज था, चुनौती थी जी वर्ल्ड के सामने। तो इस टाइम में जी सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है जी, सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम जैसे पॉवर्टी, पूरे वर्ल्ड में जी गरीबी एक चैलेंज है, और गरीबी को मिटाने के लिए नाम एक अहम रोल निभा सकता है, क्योंकि 120 कंट्रीज आती हैं जी इसमें, और इसमें थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज भी हैं, पुअर और डेवलपिंग कंट्रीज भी हैं जी इसमें। तो जो ये क्या है जी, ये जो वेस्टर्न हेजीमनी है, वेस्टर्न का मतलब जो वेस्टर्न कंट्री है जी, हेजीमनी का मतलब है उनकी एक तरह से उनकी जो पावर अपनी अथॉरिटी सुपरवाइज करते हैं जी और कंट्रीज को, तो जो डोमिनेशन एक तरह से डोमिनेशन है जी जो वेस्टर्न कंट्रीज का, तो इसे रोकने के लिए ये नाम एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। नेक्स्ट है जी सपोर्ट ऑफ यूएन। वो ये है जी यूनाइटेड नेशन में क्या है जी, कोई रिजोल्यूशन पास करना हो तो आपको पता है जी वोटिंग के जरिए होता है यूनाइटेड नेशन में, तो ये 120 कंट्री है जी लगभग नाम में, तो ये नाम एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अगर मान लो कोई डिसीजन नहीं इन्हें अच्छा लग रहा तो वो रोक सकता है, ब्लॉक कर सकता है जी, वोट ब्लॉक कर सकता है यूनाइटेड नेशन में। और एक है जी इक्विटेबल वर्ल्ड ऑर्डर, पूरे वर्ल्ड में जी इक्विटेबल ऑर्डर हो, किसी की भी क्या है जी कोई सुपर पावर ना हो, इंटरनेशनल इन्वायरमेंट में जी एक तरह से कॉपरेशन हो, आइडियोलॉजी पॉलिटिकल जो है जी डिफरेंसेस इसको ख़त्म करने के लिए, ब्रिज करने के लिए नाम एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। नेक्स्ट है जी इंटरेस्ट ऑफ डेवलपिंग कंट्रीज, जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं जी, जैसे मान लो डब्ल्यू टी ओ जी, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसमें कोई डिसीजन लेना हो जी तो इसमें क्या है नाम एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है जी, प्रेशर बना के डब्ल्यू टी ओ पे, क्योंकि वन ट्वेंटी टू वन लगभग वन ट्वेंटी मेंबर हैं जी इसके, तो पीसफुली सिक्योर कर सकता है कि फेवरेबल डिसीजन ले, ताकि वो हर एक कंट्री के लिए जी लाभदायक हो, बेनिफिशियल हो। ऐसा ना हो सिर्फ डेवलप्ड कंट्री हैं, जो विकसित देश हैं डेवलप्ड कंट्री, उन्हीं के बिहाफ में कोई डिसीजन ले, तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है ये। नेक्स्ट है जी cultural diversity and human right. जो भी हमारी सांस्कृतिक विविधता है, अलग अलग कंट्री में अलग अलग कल्चर के लोग रहते हैं और मानवाधिकार है, इनको प्रोटेक्ट करने के लिए भी एक तरह से ये काम कर सकता है जी नाम, तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है जी सस्टेनेबल डेवलपमेंट, मतलब जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है जी, सतत विकास बोलते हैं हिंदी में। ऐसे डेवलपमेंट क्या है जी, without compromising the future need we use the resources. मतलब आज के लोग जैसे मान लो पानी यूज कर रहे हैं जी, वाटर, इतना ही वाटर यूज करें जितना ज़रूरत है, वेस्ट ना करें पानी को जी, ख़राब ना करें, क्योंकि ये पानी बचेगा नहीं जी आपकी फ्यूचर जनरेशन के लिए, समझ रहे हो। जो आपकी फ्यूचर जनरेशन आएगी, आपके बच्चे, बच्चों को बच्चे, तो उनकी नीड को कॉम्प्रोमाइज़ बिना करते हुए, बिना कॉम्प्रोमाइज़ किए हुए रिसोर्सेज को यूज करना, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए एक अच्छी तरह से काम कर सकता है जी नाम, इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। और भी जैसे बर्निंग इश्यूज हैं जी, जैसे इंपॉर्टेंट इश्यू क्लाइमेट चेंज, इससे निपटने के लिए माइग्रेशन है जी, जो इंटरनेशनल माइग्रेशन होती है, ग्लोबल टेररिज्म, आज के समय में टेररिज्म भी एक इम्पोर्टेंट चैलेंज है जी, इस चैलेंज से निपटने के लिए, आतंकवाद से निपटने के लिए नाम एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है जी। नेक्स्ट है जी इकोनॉमिक ग्रोथ। देखो जी नाम में आपको पता है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज भी हैं, पुअर कंट्रीज भी हैं, तो एक इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। कैसे? ये कोऑपरेट कर सकता है जी और सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए रोल प्ले कर सकता है। और ये जो टीपीपी और आरसेप ऑर्गेनाइजेशन है, रीजनल ग्रुपिंग, ये टीपीपी है जी ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप, यूएसए ने इसे अनाउंस किया था, लेकिन अभी तक इफेक्ट में नहीं आई और ये अभी तक ये ठंडे बस्ते में ही पड़ी हुई है जी, इफेक्ट में नहीं आई, लागू नहीं हुई। आरसेप आपको पता है जी ये ग्रुप है जी आसियान प्लस फाइव कंट्रीज़ का, पहले छः कंट्रीज हुआ करती थी, इंडिया इससे बाहर हो गया। आसियान की दस कंट्री हैं जी, दस कंट्री हमने कई बार देखा है, ये हैं जी, ये ये वाली कंट्री हैं दस, म्यांमार, थाईलैंड और आपका Laos, Cambodia, Vietnam, Malaysia, Brunei, Philippines, Indonesia, Singapore, ये दस कंट्री हैं जी। तो आसियान प्लस फाइव कंट्री है जिसमें इंडिया पहले था, इंडिया नहीं है अब, चाइना है, Japan, South Korea, Australia, New Zealand, ये पांच कंट्री हैं। तो इनके अल्टरनेटिव की तरह काम कर सकता है जी, मतलब इसको अब इंडिया है नहीं जी इसमें, इन दोनों ग्रुप में, तो आसियान और इस मतलब आरसेप और टीपीपी से अलग जो ये है नाम, नाम एक इंपॉर्टेंट रोल पर रोल प्ले कर सकता है ताकि इन सारी कंट्रीज़ की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो इक्वली प्रमोट की जा सके। तो इस तरह से जी आप नाम के बारे में क्वेश्चन अटेंड कर सकते हो, mains का भी, और प्रीलिम में कुछ पूछा जाए कब सेटअप हुआ था, बेलग्रेड हुई थी जी, बेलग्रेड समिट हुआ था 1961 में, तब ये बना था जी, फर्स्ट समिट भी तभी हुआ था। और पांच नेशन इंपॉर्टेंट है जी जिन्होंने रोल प्ले किया था, जिसमें जवाहरलाल नेहरू भी इंपॉर्टेंट थे जी। तो यही था जी इसमें।